दिल्ली की जनता के सामने वादों की झड़ियां लगाकर सत्ता पर काबिज होने वाले सीएम अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर लोगों को लुभाने का काम शुरू कर दिया है। अपने वादों और दावों के साथ सीएम केजरीवाल MCD के रण में बाजी मारना चाहते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने नगर निगम चुनाव से पहले कई बड़े वादे किए हैं। केजरीवाल ने कहा कि अगर आम आदमी पार्टी MCD चुनाव जीतती है तो हाउस टैक्स माफ किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने MCD को कर्ज से बाहर निकालने और कर्मचारियों को वक्त पर वेतन देने की भी बात कही। केजरीवाल ने कहा कि उनकी पार्टी 1 साल के अंदर नगर निगम को घाटे से उबार के दिखाएगी। हर 7 तारीख को नगर निगम के तमाम कर्मचारियों को सैलरी मिल जाया करेगी। टैक्स चोरी करने वाले पार्षदों पर कार्रवाई की बात करते हुए केजरीवाल ने बताया कि दिल्ली नगर निगम के भी सारे अकाउंट हमने देखे हैं। दिल्ली के लोग जितना टैक्स देते हैं वो सब चोरी हो रहा है। अप्रैल में होने वाले MCD के रण के लिए सभी पार्टियों ने अपनी अपनी कमर कस ली है। बीजेपी जहां जीत की हैट्रिक लगाना चाहती है, वहीं आप भी विधानसभा चुनाव की तरह MCD में प्रचंड बहुमत के साथ इतिहास रचना चाहती है। लेकिन देखना होगा कि MCD के सियासी मैदान में कौन सी पार्टी बाजी मारती है। देखते रहिए DB Live.